जय हिंद दोस्तों, Assam Rifles के तरफ से टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन पदों पर नई भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। और आप सभी को बता दें 616 पदों पर आपका ये भर्ती जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत आपका ट्रेड्समैन के लिए पोस्ट है और इसके अलावा टेक्निकल के अंतर्गत भी काफ़ी सारे पोस्ट आपका रिलीज किए गए हैं। तो यहाँ पे आज की इस वीडियो में जानेंगे इस भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स, यानी कि एज लिमिट क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है और जितने भी जानकारी है सभी डिटेल्स आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और ये नोटिफिकेशन Assam Rifles के तरफ से रिलीज किया गया है। आप सभी देख सकते हैं Assam Rifles technical and tradesman recruitment rally 2023। और आप सभी को बता दें जो आपका ये भर्ती है इसका फॉर्म आज से आपका शुरू कर दिया गया है, यानी कि 17 फरवरी 2023 आज से आपका ये फॉर्म का लिंक जो है एक्टिव हो चुका है। और जो इसका लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई का वो आप सभी यहाँ पर देखेंगे 19 मार्च 2023 रखा गया है, यानी कि 19 मार्च 2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, ऑनलाइन मोड से ही केवल फॉर्म आपका एक्सेप्टेड किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इस भर्ती के अंतर्गत आपका रिक्रूटमेंट रैली कब से शुरू होगा। तो सबसे पहले आपका इसमें फिजिकल टेस्ट होगा और वो फिजिकल टेस्ट आपका 1 मई 2023 से शुरू होने वाला है। इसके बाद दोस्तों वैकेंसी की बात करें तो इसमें जो भर्ती है group B and group C के अंतर्गत, ग्रुप सी के अंतर्गत आपका ट्रेड्समैन का पोस्ट है और टेक्निकल का भी पोस्ट है और ग्रुप बी के अंतर्गत आपका ब्रिज एंड रोड का एक पोस्ट है। तो यहाँ पर देखेंगे टोटल ओवरऑल आपका 616 जो है वैकेंसी है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं 616 जो है टोटल आपका वैकेंसी इसमें रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे how to apply form, तो इसका फॉर्म जो है इस आप सभी को बता दें Assam Rifles का जो ऑफिशियली साइट है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वेबसाइट पर जाकर आप सभी ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखेंगे इस भर्ती के अंतर्गत अन्य काफ़ी सारे डिटेल्स दिए गए हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी आप सभी को बता दें अगर आप ग्रुप बी के लिए ग्रुप बी पोस्ट के अंतर्गत फॉर्म अप्लाई करते हैं, ग्रुप बी के अंतर्गत आपका रिलीजियस टीचर और एक ब्रिज एंड रोड का पोस्ट है, तो इन दोनों में से किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको दो सौ रुपया लगेगा। लेकिन जो भी कैंडिडेट इन दोनों पोस्ट को छोड़कर बाकी जितने भी ग्रुप सी के अंतर्गत पोस्ट है उन सभी के लिए जो है हंड्रेड रुपया आपको एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। तो यहाँ पे ट्रेड्समैन का जितने भी पोस्ट है या टेक्निकल का जितने भी पोस्ट है उन सभी के लिए और क्लर्क का भी जो पोस्ट है उनके लिए हंड्रेड रुपया आपका एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। और आप सभी को बता दें ये जो आपको एप्लीकेशन फ़ी है ये S B I current account number इस in favour of headquarter Dagar recruitment branch Shillong, इसके फेवर में आपको पेमेंट करना है। तो जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उसी समय जो है पेमेंट का लिंक आपको दिया जाएगा।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी कैंडिडेट शेड्यूल कास्ट से है, शेड्यूल ट्राइब से है या फीमेल कैंडिडेट है या एक सर्विसमैन है, वैसे कैंडिडेट को इसमें एक भी रुपया आपका नहीं लगने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को बता दें, आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स भर्ती 2023 की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक रहेगा चक्षु पब्लिकेशन का। आप सभी को बता दें यह एक प्रैक्टिस सेट है और आप सभी को पता है किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस सेट लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं। ये एक कंप्लीट प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको कंप्लीट सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ आपको एक ही बुक में देखने को मिल जाएगा। और इसमें जो आपका आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स का जो भर्ती है इसमें फाइनल मेरिट रिटेन एग्जाम के आधार पर ही होने वाला है, तो इसलिए इसकी तैयारी करना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे इस भर्ती के अंतर्गत जो आपका फिजिकल का सेंटर है, सबसे पहले आपका इसमें फिजिकल कंडक्ट होगा यानी कि पीईटी पीएसटी होगा। तो इसका जो सेंटर है वो आप सभी देख लीजिए, यहाँ पे सात से आठ आपका सेंटर दिया गया है, उसमें से कोई एक सेंटर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि दीपू सेंटर है जो कि असम में पड़ता है, इसके अलावा कार्बी आंगलोंग जो है ये भी असम में पड़ता है, सुखोई ये भी आपका नागालैंड में पड़ता है, या इसके अलावा आपका डीमापुर जो कि नागालैंड में पड़ता है, इसके अलावा सिलचर जो कि सिलचर मसीमपुर जो कि असम में पड़ता है, इसके अलावा हाफलंग या इसके अलावा जोरहट या इसके अलावा लैतकोर। तो यहाँ पे जो यहाँ पे देख सकते हैं इतने सेंटर का नाम दिया गया है, इनमें से किसी सेंटर पर जो है आपका फिजिकल टेस्ट लिया जा सकता है और आपका रिटेन एग्जाम भी इसी में से किसी सेंटर पर आपका कंडक्ट कराया जाएगा, अदर किसी भी जगह पर आपका ये जो है कंडक्ट नहीं होने वाला है। तो आप सभी देख लीजिए असम और नागालैंड के अंतर्गत ही ये आपका कंडक्ट होने वाला है और मेघालय के अंतर्गत। इसके बाद दोस्तों आप सभी देखेंगे जो आपका ये भर्ती है इसके अंतर्गत आप सभी देखेंगे यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट का ये भी डाउट होगा कि इसमें कैंडिडेट जो है कितने फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए ओनली ये single application per candidate will be accepted, यानी कि केवल एक फॉर्म ही इसमें किसी एक पोस्ट के लिए आप सभी अप्लाई कर सकते हैं, मल्टीपल पोस्ट के लिए आप फॉर्म इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, केवल एक पोस्ट ही आप इस भर्ती के लिए जो है आप सभी अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एज काउंटिंग की बात करें तो एज आपका एक जनवरी 2023 के अकॉर्डिंग आपका काउंट होगा और यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए आपका अलग अलग एज लिमिट है, तो चलिए उसके बारे में देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे फिजिकल टेस्ट की बात करें यानी कि जो आपका पीईटी होगा, तो पीईटी के अंतर्गत क्या क्या होगा इसके बारे में आप सभी देख लीजिए, क्योंकि सबसे पहले यही आपका कंडक्ट होगा। तो फॉर मेल कैंडिडेट के लिए पाँच किलोमीटर का रनिंग होगा चौबीस मिनट में और फीमेल कैंडिडेट के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का रनिंग होगा साढ़े आठ मिनट में।
इसके बाद दोस्तों जो भी कैंडिडेट लद्दाख रीजन से है तो ये केवल लद्दाख रीजन के लिए आपको बता रहे हैं, 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा मेल के लिए साढ़े छः मिनट में और फीमेल के लिए 800 मीटर का रनिंग होगा 4 मिनट में। तो जो भी कैंडिडेट लद्दाख रीजन को छोड़कर बाकी किसी भी स्टेट या केंद्र शासित प्रदेश से हैं उनके लिए 5 किलोमीटर रनिंग 24 मिनट में और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जब आपका पीईटी क्वालिफाई हो जाएगा उसके बाद आपका पीएसटी होगा और पीएसटी में आपका हाइट, वेट और चेस्ट मापा जाएगा। तो इसके बारे में भी बात करेंगे कि हाइट इसमें कितना चाहिए। उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा, देन रिटन टेस्ट होगा और रिटन टेस्ट आप सभी को बता दें हंड्रेड मार्क्स का आपका होने वाला है। ओ एम आर बेस्ड आपका रिटन एग्जाम इसमें कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका मेडिकल होगा और देन आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार होगा। तो इस तरह से आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा। अब यहाँ पे चलिए देख लीजिए पोस्ट के डिटेल्स के बारे में, कौन-कौन से पोस्ट है और क्या क्वालिफिकेशन है और क्या एज लिमिट इसका रखा गया है। तो यहाँ पे ब्रिज एंड रोड पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इसका जो है आप सभी यहाँ पे देखेंगे क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में अगर आप किए हैं तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल है और एज लिमिट आपका अठारह से तेईस बरस रहेगा। और आप सभी को बता दें जितने भी पोस्ट के लिए आपको एज लिमिट बताएंगे उसमें जो है ओबीसी के लिए तीन बरस और एससी एसटी के लिए पाँच बरस का जो है अलग से एज में रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों रिलीजियस टीचर की बात करें तो रिलीजियस टीचर के लिए जो है आपका यहाँ पे ग्रेजुएशन होना चाहिए विथ माध्यमा इन Sanskrit या भूषण में, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। रिलीजियस टीचर का काम क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको पहले एक वीडियो में बनाए बताए थे कि रिलीजियस टीचर का जो है डिफेंस के अंतर्गत क्या काम होता है। इसके अलावा दोस्तों कलर की बात करें तो कलर के अंतर्गत जो है कलर काफ़ी अच्छा पोस्ट होता है और इसमें जो है आपका ten plus two pass out होना चाहिए, यानी कि अगर आप सिंपली ट्वेल्थ पास है तो इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्ट्रीम से अगर आप सभी ट्वेल्थ किए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल है। लेकिन आप सभी को बता दें इसमें टाइपिंग टेस्ट आपका कंडक्ट होगा। तो टाइपिंग टेस्ट में 35 वर्ड पर मिनट अगर आप English में करते हैं तो, और अगर आप Hindi में टाइपिंग करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट आपको करना होगा। एज की बात करें तो इसमें 18 से 25 आपका एज लिमिट रहेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट आपका पोस्ट है आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेड जो है ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन का जो पोस्ट है इसकी बात किया जाए तो इसमें जो क्वालिफिकेशन आपका है टेंथ पास होना चाहिए और इसके अलावा साथ ही साथ एंड देख सकते हैं two year industrial training institute in radio and television या इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट। तो अगर आप सभी टेंथ पास है और साथ ही साथ अगर आप सभी आईटीआई किए हैं रेडियो एंड टेलीविज़न या इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अब आप में से काफ़ी स्टूडेंट का ये सवाल होगा कि मेरे पास आईटीआई नहीं है, तो आप सभी को बता दें अगर आपने आईटीआई नहीं किए हैं, डायरेक्ट आप सभी ट्वेल्थ किए हैं physics chemistry and mathematics subject से, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है। यानी कि इसका दो दो क्वालिफिकेशन है, दोनों में से कोई एक अगर आपके पास है, ट्वेल्थ भी अगर आप सभी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ किए हैं तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पच्चीस आपका एज लिमिट रहेगा।
इसके बाद दोस्तों रेडियो मैकेनिक की बात करें तो रेडियो मैकेनिक की यहाँ पे जो है इसमें भी आपका सेम क्वालिफिकेशन है, टेंथ पास होना चाहिए। और यहाँ पे टेंथ के साथ यहाँ पे देखेंगे diploma in radio and television technology या इलेक्ट्रॉनिक या टेलीकम्युनिकेशन या कंप्यूटर या इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इंजीनियरिंग या domestic appliance from any institute. तो अगर आप सभी टेन किए हैं, टेन टेंथ पास है और साथ ही साथ डिप्लोमा किए हैं इन सभी ट्रेड में, तो आप इसके लिए एलिजिबल है। या सिंपली अगर आप ट्वेल्थ पास है, यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड या इंटरमीडिएट या equivalent with aggregate marks of 50% with physics chemistry and mathematics, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है। यानी कि अगर आप सभी टेंथ प्लस डिप्लोमा किए हैं तो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। या मान लीजिए अगर आपने डिप्लोमा नहीं किए हैं, डायरेक्ट ट्वेल्थ पास है, तो ट्वेल्थ में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ होना चाहिए और सभी में आपका फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स होना आवश्यक है। इसके बाद दोस्तों एज लिमिट अठारह से तेईस इसमें रहेगा। इसके बाद दोस्तों पर्सनल असिस्टेंट की जो भर्ती है इसमें बात किया जाए तो इसका जो क्वालिफिकेशन है यहाँ पर देखेंगे इंटरमीडिएट या सीनियर सेकेंडरी स्कूल, और इसके अलावा यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसमें केवल जो है इंटरमीडिएट आपसे मांगा गया है। तो सिंपली आप सभी जो है ट्वेल्थ पास है तो इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, अठारह से पच्चीस एज लिमिट है। इसके अलावा दोस्तों लेबोरेटरी असिस्टेंट की बात करें तो टेंथ पास होना चाहिए, अठारह से तेईस एज लिमिट। नर्सिंग असिस्टेंट की बात करें तो इसमें टेंथ पास होना चाहिए, फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं और टेंथ में आपका English, math, science and biology subject होना आवश्यक है। तो ये टेंथ में तो रहता ही है, तो आप इजीली इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से तेईस एज लिमिट है। वेटनरी फील्ड असिस्टेंट के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए, प्लस टू ईयर का diploma certificate in veterinary science में होना चाहिए और इक्कीस से तेईस इसमें आपका एज लिमिट रहेगा और वन ईयर का एक्सपीरियंस भी वेटनरी फील्ड में आपका आपके पास जो है होना आवश्यक है। अब चलिए दोस्तों जो ट्रेड्समैन का पोस्ट है उसके बारे में देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ट्रेड्समैन के लिए फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले वाशरमैन की बात करें तो वाशरमैन के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपली टेंथ पास चाहिए, किसी भी तरह के एक्सपीरियंस या एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है। एज लिमिट आपका अठारह से तेईस रहेगा। इसके बाद दोस्तों जो आपका फीमेल सफाई के कर्मचारी के लिए भर्ती है इसके अंतर्गत भी टेंथ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से पच्चीस आपका एज लिमिट है फीमेल के लिए। इसके अलावा बार्बर की बात करें तो बार्बर के अंतर्गत जो है आपका टेंथ पास होना चाहिए, अठारह से तेईस आपका एज लिमिट है। इसके अलावा कुक ट्रेड की बात करें तो कुक ट्रेड के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो सिंपली टेंथ पास है किसी भी बोर्ड से तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से तेईस आपका एज लिमिट है। मेल सफाई वाला की बात करें तो इसमें भी आपका जो है टेंथ पास होना चाहिए, अठारह से तेईस age limit. Simply tenth pass केवल मांगा गया है ट्रेड्समैन पोस्ट के लिए। एक्सरे असिस्टेंट की बात करें तो टेन प्लस टू होना चाहिए और साथ ही साथ डिप्लोमा इन रेडियोलॉजी फील्ड में किए हैं तो आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से तेईस आपका एज लिमिट है। इसके बाद दोस्तों प्लम्बर की बात करें तो टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ आईटीआई जो है प्लम्बर ट्रेड में किए हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से तेईस एज लिमिट है। इसके अलावा सर्वाइवर की बात करें तो इसमें टेंथ पास होना चाहिए, प्लस में आईटीआई जो है इस ट्रेड में आपके पास होना आवश्यक है। इसमें एज लिमिट आपका बीस से अट्ठाईस है।
इसके इसके अलावा दोस्तों इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो इसमें जो है आपका टेंथ होना चाहिए प्लस आईटीआई जो है इलेक्ट्रीशियन फील्ड में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल फिटर सिग्नल की जो भर्ती है इसमें आपका टेंथ पास है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से तेईस एज लिमिट है। लाइनमैन फील्ड की बात किया जाए तो इसमें भी टेंथ पास और प्लस में आईटीआई जो है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से अगर आप किए हैं तो लाइनमैन फील्ड के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और अठारह से तेईस आपका एज लिमिट इसमें भी रखा गया है। काफ़ी सारे पोस्ट है यहाँ पर देख सकते हैं, पोस्ट की संख्या इसमें काफ़ी ज़्यादा है। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल व्हीकल की बात किया जाए तो इसमें टेंथ होना चाहिए और प्लस में आईटीआई जो है मोटर मैकेनिक व्हीकल ट्रेड में किए हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ड्राफ्टमैन की बात किया जाए तो इसमें दोस्तों आपका टेन प्लस टू होना चाहिए और साथ ही साथ थ्री ईयर का जो है diploma in architecture assistantship from any recognised polytechnic college से अगर आप किए हैं तो ड्राफ्टमैन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पच्चीस एज लिमिट है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे पोस्ट आपका था और सभी का डिटेल्स मैंने इस वीडियो में आप सभी को बता दिए हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे अलग अलग जो है स्टेट वाइज आपका भर्ती यहाँ पे दिया गया है, तो इसका डिटेल्स आप सभी चेक कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे कि बिहार स्टेट के अंतर्गत कलर के लिए कितना वैकेंसी है, इसके अलावा आपका इलेक्ट्रिकल फिटर सिग्नल के लिए कितना है, तो सभी स्टेट का यहाँ पे स्टेट वाइज अलग अलग ट्रेड के लिए यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप सभी इसे चेक कर लीजिएगा। और ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। और इसकी फॉर्म की बात किया जाए तो आज से आपका फॉर्म शुरू किया गया है सत्रह फरवरी से, इसका लिंक एक्टिव हो चुका है, आप सभी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और उन्नीस मार्च दो हज़ार तेईस इसकी फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट है। एक मई दो हज़ार तेईस से आपका इसका रैली शुरू होगा। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।